Hello friends, welcome back to my YouTube channel Studious aura. आज का हमारा टॉपिक रहेगा Neonatal assessment. Neonatal assessment का आज पार्ट वन मैं आपसे डिस्कस करने जा रही हूँ। पार्ट इसलिए क्योंकि Neonatal assessment अपने आप में ही एक बहुत बड़ा, बहुत वास्ट टॉपिक है जो कि हम एक वीडियो में कवर नहीं कर पाएंगे, तो उसके लिए वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। इसलिए मैंने सोचा है कि मैं इस टॉपिक को पार्ट्स में डिवाइड करूँ, सो that अगर आप लोगों को कोई स्पेसिफिक टॉपिक देखना है तो आप उस स्पेसिफिक टॉपिक की वीडियो को देख सकते हैं, तो उससे आप लोगों को कोई प्रॉब्लम नहीं होगी और वीडियो भी बहुत ज़्यादा लंबी नहीं होगी। तो स्टार्ट करते हैं हम आज की वीडियो Neonatal assessment का पार्ट वन। पार्ट वन में मैं आपका यहाँ पे Apgar scoring डिस्कस करने वाली हूँ। Apgar score के बारे में आपने सुना होगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि Neonatal assessment होता क्या है। तो नियोनेट्स का असेसमेंट करना, नियोनेट जो बच्चे होते हैं उनका असेसमेंट करना। अब नियोनेट कौन होते हैं? तो नियोनेट वो होते हैं ज़ीरो से ट्वेंटी एट डेज तक के बच्चे, मतलब अभी जिनका बर्थ हुआ है, बर्थ से लेकर ट्वेंटी एट डेज तक के जो, जो बच्चे होते हैं उसे हम कहते हैं नियोनेट। अब नियोनेट में भी हमारे पास दो कैटेगरीज आती हैं यहाँ पर, एक होता है अर्ली नियोनेट और एक होता है लेट नियोनेट। तो अर्ली और लेट नियोनेट को हम कैसे कैटेगराइज करते हैं? जो ज़ीरो से लेकर सेवन डेज तक, मतलब सात दिन तक के जो बच्चे होते हैं उसे हम कहते हैं अर्ली नियोनेट पीरियड, और सात दिन से लेकर ट्वेंटी एट डेज, सेवन से ट्वेंटी एट डेज तक के जो बच्चे होते हैं उसे हम कहते हैं लेट नियोनेट्स। तो उन्हीं के बारे में हम यहाँ पे असेसमेंट करेंगे। तो फर्स्ट हमारा है Apgar score. तो Apgar scoring जो है वो हम अर्ली नियोनेट्स पर ही करते हैं। अर्ली नियोनेट्स में भी आ, हम ये कह सकते हैं कि Apgar scoring जो है वो बर्थ के बाद, लाइक अभी अगर किसी बेबी का बर्थ हुआ है तो बर्थ के विद इन वन मिनट में होता है एंड विद इन फाइव मिनट्स में। तो बर्थ के विद इन वन मिनट और फाइव मिनट्स में हम Apgar scoring किसी भी बेबी की असेस करते हैं। उसके बाद Apgar scoring की ज़रूरत नहीं पड़ती, क्योंकि ये बर्थ होने के बाद, बेबी का बर्थ होने के बाद सबसे पहला Neonatal assessment होता है Apgar scoring. तो अब आपसे ये बच्चा यहाँ पे पूछ रहा है tell me my Apgar score please. तो इस क्वेश्चन का आंसर देने के लिए आपको पता होना चाहिए what is Apgar score. तो Apgar score एक Neonatal assessment है जिसमें पांच कंपोनेंट्स होते हैं। There are five components in the Apgar score. First A, A stands for activity, मतलब कितना एक्टिव है बच्चा, एक्टिव है या नहीं है, बिल्कुल डल है, कि वो आ जाता है। उसके बाद P stands for pulse, pulse मतलब पल्स यहाँ पे हम हार्ट रेट लेते हैं कि हार्ट रेट कितनी है बच्चे की। हार्ट रेट अगर ज़्यादा है तो उसके अकॉर्डिंग हम उसे स्कोरिंग देते हैं, कम है तो उसके अकॉर्डिंग हम स्कोरिंग देते हैं। G stands for grimace. Grimace क्या होता है कि अगर मैं आपको आम भाषा में बोलूँ तो मुंह बनाना। तो अगर किसी, किसी भी एक पर्टिकुलर सिचुएशन में किस तरह से बच्चा रिएक्ट करता है, क्या फेशियल एक्सप्रेशन देता है, किस तरह के मुंह बनाता है, this is grimace.
उसे हम ग्रिमेस बोलते हैं। उसके बाद आता है A stands for appearance. Appearance मतलब कैसा दिखता है बच्चा, मतलब लुक क्या है उसकी, पिंक है, पेल है, ब्लू है, किस तरह से दिख रहा है बच्चा, उसकी स्किन कलर क्या है। स्किन कलर जो है वो बेसिकली अपीयरेंस में आ जाती है। Next is R stand for respiration. Respiration में यहाँ हम हार्ट में हार्ट रेट ले रहे थे, रेस्पिरेशन में हम रेस्पिरेशन रेट नहीं लेते हैं। हम ये देखते हैं कि बच्चा रेस्पिरेट रेस्पिरेशन कर रहा है या नहीं, सांस ले रहा है या नहीं, क्राई कर रहा है, मतलब आ, कितनी कितना रेस्पिरेशन कर रहा है, रेगुलर है, इरेगुलर है, क्राई कर रहा है। तो ये सारी चीज़ें, ये फाइव कंपोनेंट्स आप Apgar scoring में देखते हैं, Apgar में हम असेस करते हैं। अब इस पर हम स्कोरिंग किस तरह से करते हैं, तो उसके लिए हमारे पास एक चार्ट है। इस चार्ट के अकॉर्डिंग हम स्कोरिंग करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे हमने लिए हैं इंडिकेटर्स, then यहाँ पे पॉइंट्स लिए हैं zero point one point two point. अगर बच्चा बहुत अच्छा डिमॉन्स्ट्रेट कर रहा है तो हम उसे टू पॉइंट्स देंगे, मतलब अगर बहुत नॉर्मल सी शो कर रहा है वन पॉइंट, अगर बहुत ज़्यादा अबनॉर्मलिटी शो करता है तो हम ज़ीरो पॉइंट्स देंगे, और अगर इन दोनों के बीच में मतलब थोड़ा एडजस्टेबल है तो वन पॉइंट देते हैं। Now first is appearance. Appearance जैसे कि मैंने आपको बताया था कि अपीयरेंस स्किन कलर के लिए हम यूज़ करते हैं। तो स्किन कलर कैसा है, अगर स्किन कलर ब्लू है या पेल है तो यहाँ पे कौन सी कंडीशन आ जाती है आपकी, साइनोसिस। तो साइनोसिस वाली कंडीशन में हम ज़ीरो पॉइंट्स देते हैं बच्चे को। उसके बाद अगर पूरी की पूरी बॉडी पिंक है, पिंक बॉडी है, लेकिन जो एक्सट्रीमिटीज़ हैं वो ब्लू हैं, एक्सट्रीमिटीज़ मतलब हाथ पैर जो होते हैं वो ब्लू हैं, बाकी पूरी बॉडी पिंक है, मतलब यहाँ पे कंडीशन आ गई आपकी एक्रोसाइनोसिस वाली, जिसमें एक्सट्रीमिटीज़ ब्लू होती हैं, बाकी पूरी बॉडी नॉर्मल है, पिंक है। तो यहाँ हम वन पॉइंट देंगे। उसके बाद अगर पूरी की पूरी बॉडी पिंक है, ठीक है, पूरी स्किन पिंक है बेबी की, तो हम इसे टू पॉइंट्स देंगे। तो ये हो जाता है हमारी अपीयरेंस वाली बात। नेक्स्ट हमारा आता है पल्स रेट। तो पल्स रेट में हमें देखना है, पल्स अगर एबसेंट है, पल्स आ ही नहीं रही है, अगर आप पल्स चेक कर रहे हो बेबी की पल्स ही नहीं है, हार्ट रेट है ही नहीं, तो आप जीरो पॉइंट दोगे ऑब्वियसली। Then अगर जो हार्ट रेट है वो हंड्रेड बीट्स पर मिनट से कम है तब तो हम वन पॉइंट देंगे, अगर हंड्रेड बीट्स पर मिनट से ज़्यादा है तब हम टू पॉइंट्स देंगे, क्योंकि इन्फेंट के केस में, इन्फेंट के नियोनेट के केस में जो हार्ट रेट है वो हंड्रेड से ज़्यादा होनी चाहिए, हंड्रेड से अगर कम है तो ये बहुत अब नॉर्मल से ही साइड जाता है। नेक्स्ट आ जाता है ग्रीमेस। ग्रीमेस वही रिफ्लेक्स इरिटेबिलिटी, कितना इरिटेबल है बच्चा, कितना मतलब सिचुएशन के अकॉर्डिंग इरिटेब इरिटेट होता है। तो फ्लॉपी, अगर कोई रिएक्शन ही नहीं दे रहा है बच्चा, कोई भी एक्सप्रेशन नहीं है, किसी तरह का कोई भी रिएक्शन नहीं है, तो फ्लॉपी होगा। अगर मिनिमम रिस्पॉन्स टू स्टिमुलेशन, अगर कोई आपने स्टिमुलेट किया बच्चे को, कोई भी स्टिमुलेशन दिया, मिनिमम रिस्पॉन्स आ रहा है, मतलब थोड़ा बहुत रिस्पॉन्स आ रहा है, हाँ ठीक है, तो वन पॉइंट दे देंगे। Then prompt response to stimulation, जैसे ही स्टिमुलेशन मिला एकदम रिस्पॉन्स आ रहा है तो हम बेबी को टू पॉइंट्स देंगे।
इसके बाद नेक्स्ट आ जाता है एक्टिविटी। एक्टिविटी में हम मसल टोन चेक करते हैं बच्चे की। तो अगर नियोनेट की जो मसल टोन है वो एबसेंट है, मसल में कोई टोन ही नहीं है, तो ज़ीरो पॉइंट्स देंगे। अग-, अगर, अ, फ्लैट है बेबी, मतलब ऐसे ही आराम से मतलब लेटा हुआ है, कोई टोन नहीं है, कोई फ्लेक्शन नहीं है, कोई, कोई एक्टिविटी नहीं है, तो हम उसे ज़ीरो पॉइंट्स देंगे। और अगर फ्लेक्स्ड आर्म और लेग्स, मतलब हाथ पैर थोड़े बहुत फ्लेक्स्ड हैं, मतलब नॉर्मली आपको ऐसा नहीं लग रहा है कि बिल्कुल ही एक्टिव नहीं है बेबी, थोड़ा बहुत हाथ, आ, जो हाथ और पैर हैं वो फ्लेक्स्ड हैं, तो आप उसे वन पॉइंट देंगे। अगर प्रॉपरली एक्टिव है बेबी, हाथ पैर मार रहा है इधर उधर, अच्छे से फ्लेक्शन कर रहा है, मतलब एक्टिव हो रहा है, तो उसे हम टू पॉइंट्स देंगे। इसके बाद रेस्पिरेशन आ जाता है। तो रेस्पिरेशन में हम, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था कि पल्स में हम हार्ट रेट देख रहे थे बिलो 100 एंड ओवर 100 बीपीएम। यहाँ रेस्पिरेशन में हम रेस्पिरेटरी रेट कभी असेस नहीं करते हैं। ये एमसीक्यू भी बहुत बार आता है कि कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में कि, अ, Apgar scoring में हम क्या असेस नहीं करते हैं, तो उसमें सारे ऑप्शंस होते हैं और रेस्पिरेटरी रेट का भी ऑप्शन होता है, तो वो करेक्ट होता है, क्योंकि यहाँ पे हम रेस्पिरेटरी रेट असेस नहीं कर रहे हैं, यहाँ पे हम रेस्पिरेशन असेस कर रहे हैं, रेस्पिरेशन है या नहीं है। तो अगर नहीं है रेस्पिरेशन, अगर बच्चा सांस नहीं ले रहा, सांस लेने का मतलब क्या, नियोनेट अगर है, किसी का बर्थ हुआ, तो हमें कैसे पता चलेगा बच्चा सांस ले रहा है या नहीं? क्राई करता है, इमीडिएट क्राई करता है। अगर क्राई नहीं कर रहा है तो आप देखेंगे कि उसका, आ, मतलब चेस्ट मूवमेंट हो रही है या नहीं, ठीक है, चेस्ट राइज करती है, ये सब चीज़ें आप देख के पता लगाएंगे। तो अगर बच्चा सांस नहीं ले रहा है, अगर रेस्पिरेशन नहीं कर रहा है, तो हम ज़ीरो पॉइंट्स देंगे। स्लो और इरेगुलर है, स्लो और इरेगुलर ब्रीदिंग हो रही है तो हम वन पॉइंट्स देंगे। और अगर विग्रस क्राई है, जो कि नॉर्मल क्राई बोलते हैं, जन्म लेने के बाद बच्चे को रोना होता है, जो विग्रस क्राई अगर कर रहा है तो हम इसे टू पॉइंट्स देंगे। This is the better response. Next, अब मिनिमम स्कोरिंग और मैक्सिमम स्कोरिंग कितनी होती है यहाँ पे इस केस में, तो मिनिमम स्कोरिंग कितनी है हर एक पॉइंट की, आप अगर यहाँ पे देखो हर एक पॉइंट का जो मिनिमम स्कोर है वो ज़ीरो पॉइंट्स है, ओके। और हमारे पास टोटल कितने पॉइंट्स है, फाइव पॉइंट्स है, तो हर एक पॉइंट का ज़ीरो मिनिमम स्कोर है, फाइव पॉइंट्स हमारे पास टोटल है, तो हमारे पास मिनिमम स्कोर भी कितना आ गया, फाइव। मैक्सिमम स्कोर हर एक पॉइंट के लिए, हर एक, अ, कंडीशन के लिए हमारे पास टू है और फाइव टोटल पॉइंट्स है, तो हमारे पास टोटल जो मैक्सिमम स्कोर आ गया वो आता है फाइव। तो मिनिमम हमारा फाइव और मैक्सिमम जो हो गया हमारा टेन, ओके। नेक्स्ट आप इस वाले चार्ट को अगर देखेंगे तो आपको बहुत अच्छे से समझ आएगा। ये समझने के लिए बहुत इजी चार्ट था, इसलिए मैंने ये चार्ट लिया है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि अपीयरेंस के लिए यहाँ पे दिखाया गया है पूरा पूरा ही बेबी अगर पिंक है तो हम इसे टू स्कोर करेंगे। अगर बेबी पूरी बॉडी तो पिंक है लेकिन ये जो एक्सट्रीमिटीज़ हैं ये ब्लू हो रही हैं तो वन स्कोर करेंगे। पूरा बेबी जो पेल या फिर ब्लू है तो हम इसे ज़ीरो स्कोर देंगे। उसके बाद पल्स रेट हंड्रेड से ज़्यादा तो टू, हंड्रेड से कम तो वन, पल्स है ही नहीं तो ज़ीरो। ग्रीमेस क्राई कर रहा है अच्छे से, एक्टिव क्राई कर रहा है तो हम, या पुल अवे या प्रॉम्प्ट रिस्पॉन्स दे रहा है तो हम इसे टू पॉइंट देंगे।
ग्रीमेस बहुत कम है, वीक क्राई कर रहा है तो वन पॉइंट देंगे। कोई रिस्पॉन्स ही नहीं है, कोई स्टिमुलेशन दे दो कोई रिस्पॉन्स नहीं आएगा, ज़ीरो पॉइंट्स। उसके बाद एक्टिविटी हम देखते हैं, एक्टिव मूवमेंट है जैसे कि बच्चा हाथ पैर मार रहा है अच्छी तरह पूरा बढ़िया तरीके से, तो हम इसे एक्टिविटी में टू पॉइंट्स देते हैं। और आर्म्स और लेग्स फ्लेक्स हैं, सिर्फ बेबी इतना ज़्यादा एक्टिव नहीं है, लेकिन बिल्कुल ऐसा भी नहीं है नो मूवमेंट में आप देख सकते हैं ना एकदम लेटा हुआ है, कोई मूवमेंट ही नहीं है, कोई, कोई भी एक्टिविटी नहीं हो रही है, तो इसे तो हम ज़ीरो देंगे। बट ये बेबी ना ही इसके जैसा है ना इसके जैसा है, थोड़ी बहुत एक्टिविटी कर रहा है लेकिन एक्टिव प्रॉपरली एक्टिव नहीं है, तो इसे हम वन पॉइंट देंगे। उसके बाद रेस्पिरेशन, स्ट्रॉन्ग क्राई पे हम टू पॉइंट्स देते हैं, स्लो इरेगुलर पे हम वन देते हैं, और कोई ब्रीदिंग है ही नहीं, रेस्पिरेशन नहीं है, तो हम इसे ज़ीरो पॉइंट्स देते हैं। अब इन चीज़ों को ना आपको पहचानना होता है कि आप कैसे पहचानेंगे, तो उसके लिए ये चार्ट बहुत अच्छा है। जैसे कि एक्टिविटी, आप बहुत लोग कंफ्यूज कर जाते हैं कि एक्टिविटी में क्या पॉइंट्स देने हैं, टू पॉइंट्स दें, वन पॉइंट दें, समझ ही नहीं आता। ग्रीमेस में क्या पॉइंट दें, ग्रीमेस कैसे पता लगाएं। तो इन सब चीज़ों के लिए आपको एक्सपीरियंस, ठीक है, जब तक आप क्लिनिकल एक्सपीरियंस नहीं लेंगे तो आपको नहीं पता चलेगा ये सारी चीज़ें। थियोरेटिकल आप ये सारी चीज़ें पढ़ सकते हैं अच्छे से, साथ में एक्सपीरियंस होना भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो this is all about your Apgar scoring and thanks for watching the video. Please like, share and subscribe also, and don't forget to tell is Apgar scoring. तो इस बच्चे को देख के आप बता सकते हैं कि इसका Apgar score क्या है। तो वैसे तो ये नियोनेट नहीं है, ये न्यूबॉर्न बिल्कुल नहीं है, क्योंकि इसको थोड़ा सा टाइम हो गया है, मे बी ये एक अर्ली न्यूबॉर्न हो या फिर लेट नियोनेट हो, बट फिर भी अगर आप इसका Apgar score मुझे बता सकते हैं इन द कमेंट बॉक्स, तो it will be really appreciable. Thank you.